हम अपने घरों में काफ़ी तरह के उपकरणों का उपयोग करते हैं, जैसे bulb, TV, washing machine, fridge, cooler. कभी आपने सोचा है कि इन उपकरणों का आविष्कार कैसे हुआ और किसने किया और ये कैसे बने? नहीं, क्योंकि हमारा मोटिव बस इतना ही होता है कि ये चीज़ काम करे और हमें इससे बेनिफिट हो। हमने कभी ये जानने की कोशिश ही नहीं की जो चीज़ हम यूज़ कर रहे हैं ये एक्चुअल में क्या है, इसे किसने बनाया, ये कहाँ से आया। इन्हीं उपकरणों में से एक फ्रिज यानी कि refrigerator भी है। हेलो एवरीवन, Information Duniya ज्ञान की बात की इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम refrigerator के आविष्कार के बारे में जानेंगे। Refrigeration का सिद्धांत अर्थात चीज़ों को ठंडा रखने का सिद्धांत काफ़ी पुराना है। सर्दियों पूर्व चीन के निवासी नमकीन पानी में चीज़ों को सुरक्षित रखा करते थे। लोगों ने देखा कि अगर हथेली पर अल्कोहल की कुछ बूंदें रखकर रगड़ा जाए तो अल्कोहल तो उड़ जाता है, पर हथेली ठंडी हो जाती है। नेल पॉलिश लगाने के बाद भी ऐसा ही अनुभव होता है। जो तरल पदार्थ बहुत जल्दी उड़ जाते हैं वे ऐसा ही असर छोड़ जाते हैं। जैकब पर्किस नामक एक अमेरिकी सन 1834 में ब्रिटेन में रह रहा था। उसने इस प्रकार के ठंडे करने वाले तरल पदार्थों का अध्ययन किया। उसने सोचा कि यदि इस प्रकार के तरल पदार्थों को धातु के ट्यूबों में बंद कर दिया जाए तो ये ट्यूब्स ठंडी हो जाएंगी और साथ ही उसके पास-पास की हवा भी ठंडी हो जाएगी। पर्किन्स और उसे साथियों ने अब एक बक्सा बनाया। इसके बीच में धातु के ट्यूब डाले जिनमें उड़ने वाले तरल पदार्थ काफ़ी दबाव पर भरे गए थे। यह उपकरण काम करने लगा। जब इसके अंदर पानी की ट्रे रखी गई तो वह ठंडी हो गई और पानी बर्फ में बदल गया। पर्किन्स और उसके साथी यह देखकर बड़ी ही प्रसन्न हुए और बर्फ को कंबल में लपेटकर घर ले गए, जहां उन्होंने खूब जश्न मनाया। लेकिन पर्किन्स ने अपने उपकरण में आगे सुधार नहीं किया। 1855 ईस्वी में जेम्स हैरिसन नामक आविष्कारक ने पहला औद्योगिक refrigerator तैयार किया और उसे बिक्री के लिए रखा। यह सफल भी रहा। इसके बाद दूसरे आविष्कारक भी जुट गए। उन्होंने घरेलू उपयोग के लिए refrigerator तैयार किया जो दुकानों में खूब बिकने लगा। अगर आपको Information Duniya ज्ञान की बात की ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अपने सजेशन नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर दीजिए।